हेलो बच्चों, स्वागत है आज के क्लास में। और आज बच्चों हम आपके साथ, आपके सामने हम लेसन आठ यानी कि डी एवं ए ब्लॉक के तत्व पर कुछ OBJECTIVE लेकर आए हैं। यानी कि देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पर लिखा होगा D block and F block elements, ठीक है। चलिए बच्चों, पहला प्रश्न आपके सामने हम बता रहे हैं कि निम्नलिखित में कौन सा पंक प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है। एफ ई सी आर और सी है एम जी और डी है एन आई बच्चों, ठीक है। तो इस वीडियो को बच्चों स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा और जितना ज़्यादा ज़्यादा हो सके इस वीडियो को बच्चों शेयर कर शेयर कीजिएगा, क्योंकि देखिए हमारे एग्जामिनेशन में बहुत कम ही समय बचा हुआ है। तो चलिए बच्चों, मैं अब इसका आंसर बोलने वाला हूँ कि निम्न से कौन सा प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर मैं सी करूँगा बच्चों कि हमारा मैग्नीशियम जो ना प्रथम पंक्ति का संक्रमण तत्व नहीं है, ठीक है। देखिए बच्चों, आप मैं दूसरे प्रश्न को अब मैं आपके सामने रख रहा हूँ। कहता है बच्चों, किसी ग्रुप के तत्वों को संक्रमण तत्व कब कहा जाता है? पहला ऑप्शन पी ब्लॉक, दूसरा एस ब्लॉक, तीसरा डी ब्लॉक और चौथा एफ ब्लॉक, ठीक है। यानी कि ट्रांजिशन एलिमेंट कौन किस ग्रुप को कहा जाता है ये बताने हैं आपको। और बच्चों बड़ा अच्छा सवाल है कि हमारा ट्रांजिशन एलिमेंट हमारा कौन सा होगा, कौन सा ब्लॉक में हमारा ट्रांजिशन एलिमेंट होता है, ठीक है। तो बच्चों मैं इस क्वेश्चन का ना ऑप्शन नंबर सी करूँगा। ऑप्शन नंबर क्या करूँगा तो सी करूँगा। बड़ा अच्छा सवाल है बच्चों, इस तरह का प्रश्न हमेशा पूछा जाता है एग्जामिनेशन में और इस तरह का प्रश्न को आप नोट कर लो, कलम कॉपी साथ में रखो, सभी OBJECTIVE प्रश्नों को करके चले जाओ। क्योंकि देखिए बच्चों अभी क्या है ना, हमारा वस्तुनिष्ठ प्रश्न का दौर है और ये वस्तुनिष्ठ प्रश्न जो है एग्जामिनेशन में मार्केबल टॉपिक होता है बच्चों। तो ये हमने दूसरा प्रश्न करा बच्चों। अब तीसरा प्रश्न मैं आपके सामने रख रहा हूँ, ठीक है। तीसरा प्रश्न भी मैंने आपके सामने रख दिया। देखिए क्या कहता है, कहता है संक्रमण तत्वों का समान इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है N minus one D five, N minus one D one से लेकर टेन तक और N S zero, N S zero one या टू, ठीक है। तीसरा है N N minus one D one से लेकर टेन तक, एन एस वन और डी नन ऑफ दीजिए, ठीक है। आपको बतानी है कि इस प्रश्न का आंसर क्या होगा कि संक्रमण तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है। ओके, तो मैं इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी करूंगा बच्चों। मैं इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर क्या करूंगा तो बी करूंगा। ओके, चलिए बच्चों अब बढ़ते हैं आगे और अगला प्रश्न आपके सामने रखते हैं। देखिए बड़ा अच्छा सवाल है ये भी। चौथा सवाल कि घंटा धातु मिश्र धातु है, घंटा धातु जो है मिश्र धातु है, किसका कॉम्बिनेशन है? पहला सी यू प्लस बी, दूसरा C U plus S N, तीसरा C U plus Z N और डी है बच्चों C U plus N I. बड़ा अच्छा प्रश्न है बच्चों, इस तरह को प्रश्न को मैं वी वी आई करता हूँ, ठीक है। इस तरह का प्रश्न को मैं एग्जामिनेशन के लिए वी वी आई करता हूँ और इस तरह का प्रश्न हमेशा अक्सर पूछा जाता है बच्चों एग्जामिनेशन में, इसलिए मैं अब इसका आंसर करने वाला हूँ कि C U plus P B जो होता है ना, ये हमारा घंटा धातु होता है। ओके, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे ये रहा। देखिए अगला सवाल क्या कहता है, कहता है बच्चों किसका प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था सबसे स्थिर होता है? S N, A G, F E और पी बी। ये भी बड़ा अच्छा सवाल है बच्चों कि किसका ऑक्सीकरण अवस्था जो है सबसे स्टेबल होता है, यानी कि स्थिर होता है। तो ये पांचवा नंबर सवाल है हमारे आज के क्लास का, और ये बच्चों मैं इसका ऑप्शन नंबर डी करने वाला हूँ, ठीक है। इसका ऑप्शन मैं क्या करने वाला हूँ, ये हम डी करने वाले हैं। ओके, चलिए बढ़ा जाए अगले प्रश्न की ओर। ये छठा प्रश्न आपके स्क्रीन बोर्ड पे ये रहा, ठीक है। तो ये क्या कहता है, निम्न में कौन सा तत्व पिग आयरन में मुख्य अशुद्धि के रूप में पाया जाता है? पहला है एस आई बच्चों, दूसरा है ओ, तीसरा है सल्फर और डी है ग्रेफाइट। ये भी क्वेश्चन को ना मैं वी वी आई करूं, ये भी क्वेश्चन को मैं कर क्या करूं बच्चों, तो वी वी आई करूं, ठीक है। ये इस तरह का प्रश्न बहुत अच्छा माना जाता है और इस तरह का प्रश्न अक्सर पूछा जाता है एग्जामिनेशन में। तो चलिए बच्चों इस क्वेश्चन का मैं आंसर ना अब ये करने वाला हूँ ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ऑप्शन नंबर डी जो है बच्चों बिल्कुल करेक्ट आंसर है। तो हमने छह प्रश्न किया बच्चों, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा बच्चों कि आज का ये हमारा OBJECTIVE का कलेक्शन कैसा है, और ईमानदारी पूर्वक कमेंट में ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आप कितना क्वेश्चन आप सही सही जानते हो, ठीक है। ओके बच्चों, अगला प्रश्न आपके सामने क्वेश्चन नंबर सातवां, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर सातवां क्या कहता है, कहता है बच्चों निम्न में कौन निम्न से द्रव धातु कौन सा तत्व है, ठीक है। पहला L I, B gallium, C H G, D all. इसमें कौन सा द्रव धातु है ये बतानी है आपको। और सातवां नंबर बड़ा ये भी प्रश्न को मैं वी वी आई कर सकता हूँ, ये भी प्रश्न को मैं क्या कर सकता हूँ, वी वी आई कर सकता हूँ। बहुत शालीनतापूर्वक क्वेश्चन को देखना है बच्चों और इस क्वेश्चन का जवाब देना है। ओके, तो चलिए बच्चों मैं अब इसका ऑप्शन करने वाला हूँ कि सातवां नंबर प्रश्न है हमारे आज के क्लास का। अब मैं इसका ऑप्शन नंबर डी करता हूँ बच्चों, ठीक है, कि इनमें से सभी ना हमारा क्या है कि द्रव धातु है। ओके, चलिए आठवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे।
कहता है कि निम्नलिखित आयनों में से डी सिक्स आयन का उदाहरण है C O plus three, A P plus three, C O plus two, N I plus three, ठीक है। इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल के देख लो, आपको पता चल जाएगा बच्चों कि इस प्रश्न में डी सिक्स आयन का उदाहरण कौन है। चलिए ओके, चलिए बच्चों मैं अब इसका आंसर करूं, आप लोग क्वेश्चन तो देख चुके होंगे। ओके चलिए बच्चों, ये उसका ऑप्शन नंबर ना हमारा जो है ए ऑप्शन ना बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ठीक है। ओके बच्चों आगे बढ़ा जाए और क्वेश्चन नंबर नवा, क्वेश्चन नंबर नवा आपके स्क्रीन बोर्ड के सामने ये रहा, देखिए, ठीक है। बिल्कुल इत्मीनान से क्वेश्चन का जवाब देना है बच्चों। कहता है कि नवा नंबर प्रश्न की पिटवा लोहा में कार्बन परमाणु की प्रतिशत मात्रा पाई जाती है। पहला ऑप्शन दशमलव चार परसेंट, बी जीरो दशमलव जीरो चार परसेंट, सी जीरो दशमलव जीरो टू परसेंट, डी जीरो दशमलव जीरो थ्री परसेंट। ये नवा नंबर प्रश्न है बच्चों आज के क्लास का, और बड़ा अच्छा सवाल है ये भी, और कि इसका आंसर क्या होगा। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं इस तरह के प्रश्न में, तो सभी क्वेश्चन को आप नोट करो। मैं इसका ऑप्शन नंबर सी करता हूँ, ठीक है, मैं इसका ऑप्शन नंबर ना सी करता हूँ। ओके बच्चों, चलिए बच्चों आगे बढ़ा जाए और दसवें नंबर प्रश्न में नंबर प्रश्न की ओर हम आते हैं और देखते हैं कि हमारा दसवां नंबर प्रश्न है क्या, ठीक है। मैं धीरे धीरे दसवें नंबर प्रश्न की ओर आ रहा हूँ और ये दसवां नंबर प्रश्न देखिए बिल्कुल आपके सामने आ गया। और देखिए इसका बड़ा अच्छा सवाल है कि इसका बिल्कुल देखिए, ठीक है। चलिए दसवां नंबर सवाल आपके सामने कहता है एल एन प्लस थ्री में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या है ए ऑप्शन जीरो, बी एक, सी दो और D three. L N three का में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या क्या होगी ये आपको बतानी है और मैं इसका ऑप्शन करने वाला हूँ। चूँकि क्या ना एग्जामिनेशन में बहुत कम समय बचा हुआ है बच्चों, जितना क्वेश्चन आप कर सके कर लो, आपके लिए वी वी आई प्रश्न साबित होगा। तो मैं ऑप्शन नंबर ए करने वाला हूँ, ठीक है, कि एल एन प्लस थ्री में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन की संख्या जो होती है वो हमारा जीरो होता है। ओके, ग्यारहवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहा होगा, ठीक है, कि कौन सी धातु का नाइट्रेट की उस निय विघटन होने पर रंगीन गैस मुक्त होता है। पहला option N N O three, B C U N O three का whole two, C A B N O three का होल टू और डी है H G N O three का होल टू, ठीक है। तो ये हमारा ग्यारहवां नंबर सवाल है बच्चों, और मैं इसका आंसर बताऊंगा। और, और आंसर बताने के पहले मैं ये कहना चाहता हूँ बच्चों कि इस बार एग्जामिनेशन में ना हमारा बिल्कुल आसान प्रश्न पूछने वाला है, इसलिए सभी हमने फैसला किया है कि सभी चैप्टर बाय OBJECTIVE क्वेश्चन मैं आपके सामने रखूं और इन्हीं प्रश्नों को आप करके चले जाओ, ठीक है, तो आपका सारा क्वेश्चन हल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए बच्चों मैं अब इसका आंसर बताता हूं कि इसका ऑप्शन नंबर डी होगा।
ओके, चलिए बारहवां नंबर सवाल, ठीक है, बारह नंबर सवाल भी आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख ही रहा होगा। कहता है निम्नलिखित में कौन नेसलर अभिकारक के साथ, निम्नलिखित में कौन सा नेसलर अभिकारक के साथ पीला या भूरा अवक्षेप देता है? ठीक है, निम्नलिखित में कौन सा नेसलर अभिकारक के साथ पीला या भूरा अवक्षेप देता है? पहला C O two, B N S three, C N S C L, D K I. बड़ा अच्छा सवाल है बच्चों जी, इसे मैं वी वी आई करता हूँ। ठीक है, चलिए बारहवां नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर मैं डी करने वाला हूँ। क्या करने वाला हूँ? डी करने वाला हूँ। चलिए ये तो हमारा बारह नंबर सवाल हो गया बच्चों। अब धीरे धीरे देखिए तेरह नंबर सवाल भी आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहा गया होगा कि कहता है पायूरेनिक तत्व निम्न से कौन सा है? ये भी वी वी आई सवाल, ठीक है, कि पा प्रायूरेनिक, हाँ प्रायूरेनिक, सॉरी प्रायूरेनिक तत्व निम्न से कौन सा है? पहला पी आर, दूसरा पी यू, तीसरा पी एम और डी पी। ओके, तो तेरह नंबर सवाल का मैं ऑप्शन नंबर बी करता हूँ। सभी प्रश्नों का आंसर बच्चों लिखते जाओ, ठीक है। ओके बच्चों, आगे बढ़ो ना। चलिए बच्चों आगे बढ़ते हैं और अगला सवाल आपके सामने, ठीक है, कि अगला सवाल क्या आने वाला है। बिल्कुल चौदहवां नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन बोर्ड पे कहता है बच्चों निम्न में कौन क्षारीय भूमिज तत्व है? A carbon, B sodium, C zinc, D लोहा। बड़ा अच्छा सवाल है ये बच्चों कि निम्न में कौन सा क्षारीय भूमिज तत्व है? A carbon, B sodium, C zinc, D लोहा। तो ये चौदहवें नंबर का ऑप्शन नंबर बच्चों मैं बी करता हूँ। क्या करता हूँ? तो बी करता हूँ। ओके, <clears throat> देखिए कोई भी सवाल ना बच्चों किसी को कम नहीं आंकना चाहिए, ठीक है। कब क्या क्वेश्चन कर देगा एग्जामिनेशन में क्या आ जाएगा ये कहना मुश्किल है। देखिए अब आपका अगला सवाल देखिए बिल्कुल वी वी आई प्रश्न पहले से ही लगा हुआ है बच्चों, ठीक है। तो जब ये पहले से वी वी आई लगा हुआ है इसका मतलब ये प्रश्न आया हुआ होगा हमारे एग्जामिनेशन में। देखिए क्या कहता है, कहता है जर्मन सिल्वर का मुख्य अवयव है C U plus Z N plus N I, C U plus Z N plus S N, A G plus C U plus A U और F E plus C R plus nickel, ठीक है। बड़ा अच्छा प्रश्न है ये, पंद्रहवां नंबर सवाल है बच्चों। और इस पंद्रह नंबर सवाल का बच्चों मैं ऑप्शन नंबर क्या करने वाला हूँ आप समझ सकते हो, मैं ऑप्शन नंबर एक करने वाला हूँ, है ना। जल्दी से नोट करें अपने कॉपी में और कलम कॉपी को साथ में रखिए और सभी आंसर को नोट करते जाइए, ठीक है। इसलिए बच्चों मैं बिल्कुल आराम आराम से क्वेश्चन का आंसर दे रहा हूँ ताकि बच्चों आप अच्छे तरीक़ा से क्वेश्चन को एग्जामिनेशन में सॉल्व कर सको, ठीक है। ओके, चलिए बच्चों अगला सवाल, और ये सोलहवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पर ये रहा। कहता निम्नलिखित में रेड लेड कौन है? P B three O, P B three O four, P B two O three, P B और पी बी ओ टू। ये बड़ा अच्छा प्रश्न है, आ, इसे भी मैं वी वी आई कैटेगरी में शामिल रख सकता हूँ। ये क्वेश्चन नंबर सोलह है बच्चों और मैं इसका ऑप्शन नंबर ए करता हूँ। बिल्कुल इत्मीनान से आप देखते जाओ कि मैंने क्या किया है। सोलह नंबर क्वेश्चन का मैंने ऑप्शन नंबर ए करा है, ठीक है, और ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सत्य है बच्चों। और ये सत्रह नंबर सवाल, ठीक है, देखिए सत्रह नंबर सवाल क्या कहता है, बिल्कुल इत्मीनान से सभी सभी प्रश्नों को आंसर करना है। कहता है विद्युत की सबसे अधिक सुचालक धातु कौन सी है? ये तो सही बच्चे जवाब दे देंगे, लोहा, बी तांबा, सी सोना, डी चांदी, ठीक है। यानी विद्युत का सबसे सुचालक कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर डी। सभी जानते होंगे कि इन सभी धातुओं में से हमारा चांदी जो है सबसे अधिक विद्युत सुचालक होता है, ये नोट कर ले, ठीक है। और ये अगला सवाल आपके सामने क्वेश्चन नंबर अठारह, ठीक है, कहता है बच्चों आयरन कार्बोनिल में एफी का ऑक्सीकरण अंक होता है A zero B one C two D five. ये भी वी वी आई प्रश्न है बच्चों आपके एग्जामिनेशन के लिए, मैं इसे वी वी आई कैटेगरी में शामिल करना चाहूँगा कि आयरन कार्बोनिल में एफी का ऑक्सीकरण अंक होता है, ये अठारहवां नंबर का ऑप्शन नंबर ए है। ऑप्शन नंबर क्या है बच्चों? तो ए है। तो ये अठारहवां नंबर सवाल था। अब देखिए उन्नीसवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पर यह रहा बच्चों, और ये बहुत ही अच्छा सवाल है बच्चों कि डी ऑर्बिटल का आकार होता है गोलीय, डम्बल, डबल डम्बल और डी नन। मैं जानता हूँ कि इसका ऑप्शन नंबर ना उन्नीस का ऑप्शन नंबर सी करोगे, ठीक है, ऑप्शन नंबर क्या करोगे, सी बिल्कुल करेक्ट कहोगे। और अगला सवाल इसी से रिलेटेड है बच्चों, बीसवां नंबर सवाल कहता है एस ऑर्बिटल का आकार होता है गोलीय, B dumbbell, C double dumbbell, D none, ठीक है। तो एस ऑर्बिटल का जो शेप होता है सभी बच्चे जानते होंगे कि गोलीय होता है, स्फेरिकल होता है, ओके। तो ये हमारा बीसवां नंबर सवाल था बच्चों जो हमने करा। तो बच्चों हम अब हम करते हैं एक इक्कीसवां नंबर सवाल से आपके सामने रख रहे हैं जो आपके एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी वी वी आई साबित होने वाला है। बिल्कुल आराम आराम से बच्चों इसने हमने करने का कोशिश किया है ताकि आप ना इसको अच्छे से एग्जामिनेशन में करके आओ, ठीक है। <clears throat> तो कहता है कि सी यू एस ओ फोर के घोल में लोहे का टुकड़ा डालने पर घोल का नीला रंग परिवर्तित हो जाता है काले में, हरे में, भूरे में और रंगहीन में। ये भी क्वेश्चन अच्छा सवाल, बिल्कुल परफेक्ट सवाल है बच्चों। आ, कि सी यू एस ओ फोर के घोल में लोहे का टुकड़ा डालने पर घोल का नीला रंग जो होता है किसमें परिवर्तित हो जाता है? तो मैं ऑप्शन नंबर सी करूंगा कि भूरे रंग में परिवर्तित हो जाता है, ओके। और ये देखिए बाईसवां नंबर सवाल आपके सामने, ठीक है, कहता है क्रोमियम कार्बोनिल में क्रोमियम का ऑक्सीकरण अंक होता है ए one, B zero, C six और डी थ्री। देखिए इस तरह क्वेश्चन बार बार आ रहा है बच्चों, ठीक है, इसलिए इस तरह क्वेश्चन को एक बार हम देख जाएंगे कि बार बार देने का मतलब क्या होता है। ओके, मैं इसका ऑप्शन नंबर बी करता हूँ। ओके, और देखिए तेईसवां नंबर सवाल भी आपके सामने है, कहता है कॉपर का बैलेंस सेल इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है three D nine four S two, three D ten four S one, three D eight four S two four P one, D none of these. तो ये तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जब आप इसको लिखोगे कॉपर का, तब आपको पता चलेगा कि इसका बैल वैलेंस सेल, ठीक है, वैलेंस सेल माने बाह्यतम कक्षा का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर तेईस का मैं ऑप्शन नंबर बी करता हूँ। क्या करता हूँ? ऑप्शन नंबर बी करता हूँ। ओके, अगला सवाल बिल्कुल आपके सामने दिख ही रहा है, चौबीस नंबर सवाल कहता है टाइटेनियम का निम्नलिखित विभिन्न ऑक्सीकरण अवस्थाएं सिर्फ प्लस टू, सिर्फ plus three, plus two, plus three, plus four, D none, ठीक है। तो चौबीसवां नंबर का क्या आंसर होना चाहिए <clears throat> सोच के बताना। ऐसे मैं ऑप्शन नंबर सी करता हूँ। सही प्रश्नों के आंसर लिखते जाओ बच्चों, ठीक है। सभी प्रश्न वी वी आई प्रश्न है बच्चों, एक भी प्रश्न ना छोड़े। तो ये हमारा <clears throat> चौबीसवां नंबर सवाल था। अब देखिए पच्चीसवां नंबर सवाल, बिल्कुल सीधा सवाल, बिल्कुल अच्छा सवाल कि रोल्ड गोल्ड का मुख्य अवयव होता है C U plus L, C U plus L, C U plus S N. ये दो क्वेश्चन एक ही साथ लिखा गया, C U plus A R, ठीक है। तो ये पच्चीस नंबर का मैं ऑप्शन नंबर ना सी करना चाहूँगा कि C U plus S N जो होता है रोल्ड गोल्ड का मुख्य अवयव होता है, ठीक है। मिश्र धातु के बारे में पढ़ के जाना जी, जरूर आता है इस तरह का प्रश्न। ओके, अगला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे देखिए क्या है, कहता है कि निम्नलिखित में एम एन की आयनिक त्रिज्या किसमें सबसे कम होती है, एम एन ओ में, एम एन ओ टू में, के एम एन ओ फोर में, के M N S O four में, ठीक है। बड़ा अच्छा सवाल और ये इस तरह का बिल्कुल अलग तरह का प्रश्न है ये, और इसका मैं ऑप्शन नंबर सी करता हूँ। क्या करता हूँ बच्चों, ऑप्शन नंबर सी करता हूँ। बिल्कुल बच्चों आराम आराम से क्वेश्चन विथ आंसर को लिखते जाओ, क्योंकि एग्जामिनेशन में आपका OBJECTIVE प्रश्न ही मार्केबल है और ये रामबाण की तरह है। यदि आपका OBJECTIVE अच्छा हो जाएगा तो ऑब्वियसली मार्क आपका अच्छा आएगा एग्जामिनेशन में। ओके, सत्ताईसवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पर ये रहा, कहता है कि निम्न में से किस धातु का क्वथनांक न्यूनतम होता है, N A, C S, Z N और एच जी। बड़ा अच्छा सवाल है, इसको मैं वी वी आई कर देता हूँ, ठीक है। निम्न में किस धातु का क्वथनांक सबसे न्यूनतम होता है, sodium, C S, Z N और एच जी। सत्ताईसवां नंबर सवाल और सत्ताईसवां नंबर का option number D, H G. Okay, अट्ठाईसवां नंबर सवाल क्वेश्चन दिख रहा था लेकिन आंसर नहीं दिख रहा था, अब देखिए आंसर भी आ गया। कहता है लैंथेनाइडों की समान ऑक्सीकरण अवस्था होती है A plus one, B plus two, C plus three, D plus four. ये अट्ठाईसवां नंबर सवाल है बच्चों, बड़ा अच्छा सवाल है और इसका मैं ऑप्शन नंबर ना सोच के बताता हूँ क्या होना चाहिए, plus one plus two plus three होगा बच्चों, ओके ठीक है, प्लस क्या होगा, थ्री होगा, ओके। चलिए बच्चों उनतीसवां नंबर सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे ये रहा। कहता है एक्टिनाइडों की अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था होती है plus three plus four plus five और प्लस फोर। उनतीस नंबर सवाल का बड़ा अच्छा क्वेश्चन है, शायद प्लस सिक्स है ये, ठीक है, सॉरी प्लस सिक्स है ये, ठीक ना, ये ऑप्शन नंबर सी होगा, प्लस सिक्स है बच्चों। अगला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे और ये क्वेश्चन नंबर तीसवां आपके सामने रहा। कहता है एक्टिनाइड श्रेणी में अधिकतम ऑक्सीकरण अवस्था दर्शाने वाला तत्व होता है A M, C M, B K और सी एफ, ठीक है। तो इस सब क्वेश्चन को आप रट्टा मार जाओ बच्चों, और मैं इसका ऑप्शन नंबर एक करता हूँ, ठीक है। बिल्कुल आराम आराम से क्वेश्चन को मैं लिखने का टाइम भी देता हूँ और इसका मैं आंसर भी आप आराम आराम से लिख सकते हो और इसे याद कर सकते हो, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन बोर्ड पे ये रहा क्वेश्चन नंबर इकतीसवां, ठीक है। कहता है ढलवा लोहा में, ढलवा लोहा में कार्बन परमाणु प्रतिशत मात्रा पाई जाती है जीरो ये है दशमलव जीरो चार परसेंट, दशमलव ये सॉरी इसको थोड़ा सा है ना लिखने का तरीका गलत है क्वेश्चन का जी, है ना, चार परसेंट, छः परसेंट, आठ परसेंट, दस परसेंट, ठीक है। इसको अच्छे तरीका से देख लेना बच्चों, इसमें थोड़ा सा मैं कंफ्यूज कर रहा हूँ, हालांकि इसका आंसर मैं ए करूँगा, लेकिन वहाँ पे ऑप्शन आप देख लेना, ठीक है, उसके हिसाब से इसका आंसर करना, ओके। तो ये बच्चों हमारा इकतीसवां नंबर सवाल था। अब ये देखिए बच्चों आपका ना ये बत्तीसवां नंबर सवाल देखिए आपके स्क्रीन बोर्ड पर दिख रहा होगा। बिल्कुल आराम आराम से क्वेश्चन को देखना है, क्वेश्चन को सॉल्यूशन करना है। कहता है बच्चों संक्रमण श्रेणी के पहले तत्व स्कैंडियम की अस्थायी ऑक्सीकरण अवस्था होती है plus one plus two plus three plus four, ये वी वी आई प्रश्न में करूँगा, ठीक है। बत्तीसवां नंबर सवाल है और इसको मैं वी वी आई साबित वी वी आई करूँगा बच्चों। और इसका ऑप्शन ना मैं अब क्या करने वाला हूँ जरा देखिए, बत्तीस का ऑप्शन नंबर मैं सी करूँगा। ऑप्शन नंबर क्या करूँगा, सी करूँगा। बिल्कुल इत्मीनान से बच्चों क्वेश्चन को देखते जाइए और क्वेश्चन का आंसर पाइए, ठीक है। और बच्चों इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखिएगा और जितने ज़्यादा ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करना है ताकि बच्चे एग्जामिनेशन में प्रेशराइज कम महसूस कर सके। और वास्तविक बात है बच्चों, इस बार खास करके हमारे बिहार बोर्ड में आ, क्या है ना कि इस बार ऑप्शन का मालामाल है, है ना, एक पे एक फ्री है, ठीक है। इसलिए बिल्कुल सभी क्वेश्चन को देख जाओ, आपका बच्चों सत्तर में से पैंतीस क्वेश्चन जरूर फंसेगा, ठीक है, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। और मैं इसका ऑप्शन कर दिया हूँ। और तैंतीसवां नंबर सवाल भी आपके स्क्रीन बोर्ड दिख रहा होगा। मर्क्यूरी क्लोराइड अमोनिया गैस से प्रतिक्रिया कर उजला अवक्षेप बनाता है। उजले अवक्षेप का अनुसूत्र है H G C L two two N H three, H G N H three का whole two C L two, H G N H two C L two, H G N H two और ये सी एल। तो ये तैंतीसवां नंबर सवाल बड़ा अच्छा सवाल है बच्चों, और इस तरह का प्रश्न का मैं अब आंसर करने वाला हूँ कि तैंतीसवां नंबर सवाल का आंसर क्या हो सकता है, ठीक है। तो तैंतीसवां नंबर सवाल का ऑप्शन नंबर न बच्चों ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी होगा। और मैं बार बार कह रहा हूँ बच्चों कि ये हमारे एग्जामिनेशन में ना वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का भंडार है, ठीक है। और वस्तुनिष्ठ प्रश्न के साथ साथ इस बार हमारी सरकार ने आ, एक पे एक फ्री किया है, यानी कि एक OBJECTIVE पे दो OBJECTIVE, ठीक है। यानी और शॉर्ट क्वेश्चन भी दुगना आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन भी दुगना आएगा, इसलिए बिल्कुल इत्मीनान से बेहिचक जाओ, एग्जाम में बैठो और बिल्कुल दिमाग में रखो कि इस बार इजी प्रश्न होगा बच्चों, और उसको भी खूबी से क्वेश्चन का आंसर कर जाओ, ठीक है। और आपका एग्जामिनेशन बहुत ही अच्छा जाएगा, ये मेरा मानना है। प्रेशर वाइज में एग्जामिनेशन नहीं देना है, ठीक है। बिल्कुल इत्मीनान से और बिल्कुल अच्छे तरीके से सारे क्वेश्चन को करके आना है। और मैं इसी के साथ बच्चों आज का क्लास मैं यहीं तक स्टॉप करता हूँ। और बच्चों अगले क्लास में हम मिलेंगे चैप्टर नंबर नौ के साथ, ठीक है। और सभी चैप्टर का प्रश्न आप लोग OBJECTIVE कर जाओ बच्चों, देख जाओ। और मैं विशेष क्या कहूँ, मैं यही कहूँगा कि बेस्ट ऑफ लक, आप लोग अच्छे तरीके से एग्ज़ाम दो तो आपका एग्जामिनेशन काफ़ी सुसज्जित तरीके से जाके देना है बच्चों। बिल्कुल इत्मीनान से क्वेश्चन का हल करना है और इसका आंसर करना है, ठीक है। ओके बच्चों, तो बच्चों मिलते हैं अगले क्लास में।